हेलो तोस्तों क्या आपके भी पास में Amistok का Demet Account है और आप उसको Close कराना चाहते हो आप उसको बंद कराना चाहते हो क्यूंकि उस पर Charge लग रहा है आपके पेसे कट रहे हैं हर महीने उस पर Charge लग जाता है और आप उसको Use भी नहीं कर रहे हो अगर आप यह चाहते हो के हमारा जो Demet Account है वो बंद हो जाए तो आप बिलकुल सही वीडियो पर आए हो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा इजीली तरीका क्या है Demet Account को तुरंत से Close कराने का आपने यूटूब पर बहुत सारी वीडियो को सर्च करके देखा और देखने के बाद में उन वीडियो से आपका काम नहीं हुआ आप फिर भी परिशान हो आप यह सोच रहे हो किस तरीके से हम अपने इस Demet Account को जो की Amistock का Demet Account है वो आपने खुद बना था यह फिर किसी फ्रेंड से बनवाया था लेकिन अब आप उसको यूज नहीं करना चाहते अब जैसे के आप उसको यूज नहीं कर रहे हो लेकिन Charges अब भी कट रहे हैं आप यह चाहते हो कि यह हमेशा के लिए बंद हो जाएं और आपका जो चार्ज कट रहा है वो कटना बंद हो जाए तो आप बिलकुल सही वीडियो देख रहे हैं उस वीडियो के इंदर में आपको एक बहुत अच्छा तरीका और बिलकुल इजी तरीका बताऊंगा उस तरीके से आपका जो DMAT MSTOCK का अकाउंट है ये ये permanently हमेशा के लिए delete हो जाएगा, close हो जाएगा, बंद हो जाएगा, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए इस वीडियो को आपको भीने skip किये, end तक देखना होगा, 2024 में एक ने तरीके से आप MSTOCK के demate account को किस तरीके से close कर सकते हो, अपने ही phone से अपने घर बेठे, सब कुछ जानने के लिए इस वीडियो को end तक देखें, वीडियो स्टार्ट करने से पेले अपने भाई का नाम जानने, जो मेरे नाम है शाहिद, और आप देख रहे हैं शाहिद इसे यूटूब चैनल, चैनल पर नहीं हो तो बैश चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल नोटिफिकेशन को अल पर पेस कर लो, ताकि आने वाली मेरी वीडियो के उपडेट आपको मिलती रहे, कुछ डीमेट अकाउंट ऐसे होते हैं, कि उनके चार्जिस करते हैं, लेकिन जब हम डीमेट अकाउंट को ओपन करते हैं, उस वक्त जो है हम उसके बारे में पूरा पढ़ते नहीं है और होता क्या है उसके चार्जिस करते हैं जो कि हम दीमेट अकाउंट खोल लेते हैं जैसे के M-Stock का दीमेट अकाउंट आपका अब वो बंद कराना है आपको तो मैं आपको बता दूँ के कैसे बंद होगा अब आप वो समझ लीजिए देखो आपको यहाँ पर अगर मैं इसी वीडियो के अंदर लाइप प्रोसेस करके दिखाऊं तो उसमें तो वीडियो भी लंबी हो जाती है और बहुत लोग ऐसे होते हैं उसे करना भी नहीं आता है तो मेरे पास में कुछ मैसिज ऐसे आते हैं जो कि मेरे इस्टेग्राम पर आते हैं वो आकर के मैसिज करते हैं और वो कहते हैं कि भाई हमारी ये प्रोब्लम है हमारे पास में M.Stock का डीमेंट अकाउंट है हम इसको close कराना चाते हैं तो आप क्या हमारी मदद कर सकते हैं क्या आप हमारी help कर सकते हैं उसको close करने के लिए तो मिए वहीपर उनसे बात करता हूँ और वहीपर screenshot दोआरा मतलब कि यहाँ पर तो आप मुझे screenshot नहीं भैस सकते और आपकी problem क्या है ये भी मुझे नहीं पता है क्योंकि सब की अलग-अलग problem होती है तो आप यहाँ पर कब से try कर रहे हो इसको close करने के आपने कितनी emails भेज ली और उनके तरफ से क्या response आता है, उनके तरफ से क्या email आता है वो सारी चीजे आपको मुझे बतानी पड़ेगी, दिखानी पड़ेगी उसके बाद मैं Instagram पर होगा क्या, कि मैं वहाँ पर आप से बात करूँगा call पर भी, chat पर भी, और screenshot मैं अपनी तरफ से भी भेजूँगा और आपके तरफ से आप भी मुझे screenshot भेजोगे और मैं वही पर सारा process बता दूँगा आपको easily तरीका बताऊंगा बहुत आपसे बात करते हुए मैं आपका account वही पर close करा दूँगा तो आपको क्या करना होगा, इसी वीडियो के description में जाना है मेरे Instagram का link मिल जाएगा follow करना, message करना, problem बताना, screenshot send करना आपसे बात करूँगा और आपका account वही पर मैं close करा जूँगा उसके बाद में आपका कोई भी charges नहीं कटेगा सारी problem आपकी solve हो जाएगी account permanent के लिए close हो जाएगा फिर आपके कोई भी charges नहीं कटेगे I hope कि आपको वीडियो अच्छे लगएगा आपको पसंद आएगा जिसको लाइक करें शेयर करें मेरे चेलन को सब्सक्राइब करना ना भूलें जो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में